नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Anjali News कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस हो और ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। जिंदगी में बोलना भी सीखिए, वरना सुनते ही रह जाओगे। इंसान ही एक ऐसा प्राणी है जिसके शब्दों में जहर होता है, इसीलिए हमेशा मीठा बोलना सीखिए। सफलता हासिल करनी है तो मेहनत करो, किस्मत तो जुए में काम आती है। मेहनत करते रहिए, इसका फल आपको सफलता के रूप में अवश्य मिलेगा। कुछ सफर अकेले भी तय करने पड़ते हैं, हर सफर में हम सफर नहीं मिलते। जिंदगी बाद में संवारना, पहले उस लम्हे को संवारो जहां पर जिंदगी खड़ी है। कच्चे मकानों में रहने वाले ही ऊंची मीनारों को जन्म देते हैं। अपनी मेहनत और विश्वास से अपनी किस्मत खुद लिखिए। मुश्किलों से डरकर भागना कायरता है, उनका डटकर सामना करें, क्योंकि मुसीबतों से बचने की कोशिशें नई मुसीबतों को जन्म देती है। हम ये तो जानते हैं कि हम क्या हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता कि हम क्या बन सकते हैं। बुरी संगत से बेहतर है अकेले रहना। समस्याओं के बिना इंसान आगे नहीं बढ़ सकता। अपना सर्वश्रेष्ठ करो और बाकी सब भूल जाओ। आप जितना ज्यादा ज्ञान हासिल करेंगे, आपको उतना ही कम बोलने की जरूरत पड़ेगी। ये बात हमेशा याद रखिए कि एक किताब, एक कलम, एक बच्चा और एक शिक्षक पूरी दुनिया को बदल सकता है। जिंदगी की एक ऐसी किताब है जिसके हजारों पन्ने अभी तक आपने नहीं पढ़े हैं। साधारण और श्रेष्ठ में सिर्फ इतना सा अंतर है कि साधारण उसको चुनते हैं जो आसान है, लेकिन श्रेष्ठ उसे चुनता है जो मुश्किल है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग लकी कलर ऑरेंज रहने वाला है और जो लकी नंबर है वो नंबर आज के लिए तीन बन रहा है। सितारे आज आपके बारे में कहते हैं कि जो लोग व्यक्तिगत जीवन में बदलाव लाना चाहते हैं अपनी निजी लाइफ में, उनके लिए नए अवसर प्राप्त होंगे। परिवार से रिलेटेड बातों में खुशहाली नजर आने वाली है। करीबी व्यक्ति के सेहत में सुधार भी नजर आने की वजह से आपके मन पर जो बनी चिंता है वो कम होने लगेगी धीरे धीरे। आध्यात्मिक बातों की तरफ आज आपका झुकाव बढ़ता नजर आएगा, जिससे जो है मन का सुकून, मन की शांति आज आपको मिलने वाली है।
आपके अधीनस्थ लोगों का व्यवहार विशेष रूप से आज सहयोगकारी रह सकता है। आपकी मदद भी करेंगे पूर्ण तरीके से, जैसा कि आप चाहते थे। इसके साथ ही आज दिनचर्या के कामों से हटकर आप किसी इम्पोर्टेंट गतिविधि पर अपना ध्यान फोकस रखेंगे। इतिहास से जुड़ी किसी गतिविधि में आपकी आज विशेष रुचि भी बनी रहेगी। कुछ समय परिवार से रिलेटेड ज़रूरी चीज़ों की खरीदारी में भी समय आपका स्पेंड हो सकता है। आज किसी इम्पोर्टेंट व्यक्ति के साथ विशेष मुद्दे को लेकर कहा सुनी होने की आशंका है। ज़्यादा जल्दबाजी और उत्तेजित हो जाना आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। पैतृक संबंधी मामलों को किसी की मध्यस्थता से सुलझाने का प्रयास करें। जितना हो सके आप इसे सुलझाएँ तो ही ज़्यादा बेटर होगा। आज आपके मन मौजी स्वभाव का परिणाम आपकी व्यक्तिगत बातों पर दिख सकता है। हर किसी की बात में अधिक चिंता करना या बिल्कुल भी चिंता ना करना आपके जीवन में अनबैलेंस बना सकता है, असंतुलन बना सकता है। इसलिए जीवन को संतुलित बनाकर और स्थिरता लाने की कोशिश को और भी ज़्यादा आपको बढ़ाना होगा। अगर आपकी लाइफ जो है बैलेंस रहेगी तभी आप हर काम को समय पर कंप्लीट कर पाएंगे। आज आप व्यस्ततम दिनचर्या में से कुछ समय जो है सुकून और मौज मस्ती के लिए ज़रूर निकालें और कई लोग तो निकाल भी पाएंगे। रिश्तेदारों और पड़ोसियों के साथ किसी गंभीर विषय पर आज चर्चा हो सकती है, बातचीत करेंगे और इस चर्चा में आपका पक्ष विशेष रूप से मजबूत साबित होगा। कहीं से पैसा आ जाने की संभावनाएं भी बन रही है, जिससे आर्थिक स्थितियां बहुत ही बढ़िया बनती नजर आने वाली है। ये समय खुद को भावनात्मक रूप से मजबूत रखने का है। कोई अशुभ समाचार आपको थोड़ा सा विचलित कर सकता है। आप में से कुछ लोगों को स्टूडेंट्स जो है वो भी अपनी पढ़ाई से विमुख ना रहें, उन्हें इस समय जो है ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने की बेहद ज़रूरत है, तभी आप अच्छे नतीजे जो है देख पाएंगे अपने जो है आपकी पढ़ाई में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करियर की। आज व्यवसाय में काम की अधिकता तो रहेगी, लेकिन जल्दबाजी में कोई भी फैसला मत लें। दोपहर के बाद समय बेटर रहेगा, अनुकूल रहेगा। रियल एस्टेट से आज जुड़े लोगों को बेहतरीन प्रोजेक्ट्स वगैरह मिल सकते हैं। कर्मचारियों का आपके कार्य में पूर्ण रूप से सहयोग बना रहेगा, जिससे आपको कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है आज। अगर आप बैंक में जॉब करते हैं तो भी दिन बढ़िया से गुजर सकता है आज का। काम से रिलेटेड बातों की हुई चर्चा आपके लिए नुकसान का कारण भी बन सकती है, लेकिन ऐसा आप में से कुछ लोगों को होगा।
आज कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रहेगा। साथ ही व्यवसायिक स्थल पर कुछ बदलाव लाने की कोशिश करेंगे, उससे रिलेटेड आप जो है प्लानिंग्स वगैरह बना सकते हैं। बीमा, शेयर्स, इन सब चीज़ों में इन्वेस्ट करने से उसके बारे में जांच पड़ताल ज़रूर कीजिएगा। नौकरी में आज उच्च अधिकारियों के साथ संबंध जो है मजबूत रखना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। साथ में आपको हेल्प भी मिल सकती है अपने सीनियर से। जो लोग नौकरी में बदलाव लाना चाहते हैं, उन्हें फ्रेंड्स की मदद से अवसर मिल सकते हैं। दोस्त आज आपके काम में काफ़ी हद तक जो है मदद करते हुए या सहयोग करते हुए नज़र आने वाले हैं। तो ये बात कर ली हमने अभी बिजनेस और कैरियर की। अब बात करते हैं आज की लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि किसी भी नए विशेष कार्य में अपने जीवन साथी और परिवारजनों की सलाह ज़रूर ले लीजिएगा। आपको उचित समाधान मिल सकता है, बल्कि आपको जो समाधान बाकी लोगों से नहीं मिल पा रहा था, वही चीज़ का जो हल है आपको जीवन साथी या आपके परिवार के मेंबर से मिल सकता है। प्रेमी या प्रेमिका के डेटिंग में जाने के खुशनुमा प्रोग्राम भी बन सकते हैं। साथ ही में आज जीवन में अचानक से पॉजिटिव बदलाव भी आपको दिखने लगेगा, जिससे जो है आपको काफ़ी रिलैक्सेशन फील हो सकती है। प्रेम संबंधों में पॉजिटिविटी तो रहेगी रहेगी, साथ ही में बच्चों में भी आज पॉजिटिव नजर आएगा। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर अगर आपकी कहा सुनी हो रही थी तो वो आज अगर आप थोड़ी सी बातों को लेकर सुलझा लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, माहौल खुशनुमा फिर से बन जाएगा। समय रहते आपस में सुलझा लीजिए मसला। प्रेम संबंधों में और भी नज़दीकियां बढ़ती नजर आएंगी। काफ़ी देर तक आप सोशल साइट्स और फ़ोन पर बिजी रहते नजर आएंगे अपने प्रेमी या फिर प्रेमिका के साथ। तो थोड़ा अपनी पर्सनल लाइफ को भी थोड़ा मेंटेन कीजिए, यूं ही ज़्यादा समय फ़ोन पर या सोशल साइट्स पर मत बिताइएगा। तो ये बात की हमने अभी लव लाइफ की, और अब बात कर लेते हैं आज के स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य कहता है कि जुकाम, खांसी, गला खराब, ये सब चीज़ें हो सकते हैं या फिर हल्का बुखार भी रह सकता है। आयुर्वेदिक इलाज करना आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा इसके लिए। शारीरिक तकलीफ तो दूर होगी ही, साथ ही में जीवन शैली में बदलाव भी लाएं तो आपका जो सेहत है वो बढ़िया हो सकता है। खून से रिलेटेड तकलीफ को दूर करने की कोशिश करें, आपको ज़्यादा मीठा नहीं खाना है। साथ ही में आपको हेल्थी वेजिटेबल्स खानी चाहिए, जैसे कि बॉइल्ड वेजिटेबल्स, उसे बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्थ्य से रिलेटेड जो भी परेशानी थी उनमें अभी कुछ राहत मिलने वाली है और आप अपने काम पर भी ध्यान केंद्रित अच्छे से कर पाएंगे। भरपूर आराम लीजिए, देर रात तक जागिएगा मत। टाइम पर सोना और टाइम पर उठना आपकी दिनचर्या को, आपकी सेहत को बहुत ही बढ़िया बना सकता है। तो ये चीज़ ज़रूर अप्लाई कीजिएगा अपने दिनचर्या में।
तो चलिए अंत में बात कर लेते हैं आज के जो है विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके लिए कहता है कि आज आपको जो है भगवान शिव जी को धतूरा, बेलपत्र और साथ में दूध अभिषेक आपको ज़रूर करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।